दोस्तों, Staircase यानी सीढ़ियाँ हमारे घर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अट्रैक्टिव फीचर होती है, जिसका प्रॉपर साइज और लोकेशन एक मेजर रोल प्ले करती है हमारी हाउस Construction में। इसके साथ साथ वास्तुशास्त्र में भी सीढ़ियों को बहुत ही ज़्यादा महत्वता दी गई है, इसीलिए घर बनाते समय आपको Staircase की प्रॉपर जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Staircase के बारे में 25 ऐसी StandardGuidelines बताने जा रहा हूं जो Staircase की Construction या इसका डिज़ाइन करते हुए जरूर ध्यान में रखनी चाहिए। और एक बात, ये हमारे Staircase सीरीज की थर्ड वीडियो है। पिछले दो पार्ट में हमने Staircase के डिफरेंट पार्ट या टेक्निकल टर्म्स और Types of staircase के बारे में जाना था। अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप parts of staircase की फर्स्ट वीडियो जरूर देख लें, ताकि इस वीडियो में मैं Staircase के जिन डिफरेंट पार्ट्स की स्टैंडर्ड dimension के बारे में बात करूंगा उसे आप बेहतर तरीके से समझ पाएं। और इन दोनों वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, या आप डायरेक्ट हमारे चैनल में जाकर Staircase की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं Staircase की StandardGuidelines के बारे में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात, अक्सर लोगों के मन में कंफ्यूजन रहती है Staircase को लेकर कि Staircase का Minimum size क्या होना चाहिए। तो इस कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए मैं आपको बता देता हूं कि Staircase का Minimum size mainly five factors पर डिपेंड करता है। कौन से? Number one, type of stairs, कि आप किस टाइप की सीढ़ियां बना रहे हैं, स्पाइरल है, सर्कुलर है, स्ट्रेट है या फिर डॉग लेग्ड है वगैरह वगैरह। सेकंड, ये डिपेंड करता है आपके प्लॉट साइज पर कि आपके प्लॉट का साइज क्या है। तीसरा, ये डिपेंड करता है riser height पर। चौथा, फ्लोर लेवल से बिल्डिंग की हाइट क्या है उस पर। और पांचवा डिपेंड करता है फ्लाइट की विड्थ मीन्स चौड़ाई क्या है। तो मेनली इन पांच फैक्टर पर आपके Staircase का Minimum size डिपेंड करता है। पर फिर भी मैं आपको Staircase के मिनिमम स्टैंडर्ड साइज के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहली बात कि जो आपके riser की हाइट है वह कभी भी 13 सेंटीमीटर से कम मीन्स 5 इंच से कम और 15 सेंटीमीटर मीन्स 6 इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए for a normal house. Number two, tread. आपकी जो ट्रेड की विड्थ है वह कभी भी 25 सेंटीमीटर 250 एम एम मीन्स 10 इंच से कम नहीं होनी चाहिए और 300 एम एम मीन्स 12 इंच से ज़्यादा। ये बात भी आपको हमेशा ध्यान रखनी है। नंबर थ्री है width of stair, कि Staircase की चौड़ाई कितनी होनी चाहिए। तो stair की विड्थ मीन्स चौड़ाई कभी भी आपको 3 फीट से कम नहीं रखनी है और 5 फीट से ज़्यादा एक नॉर्मल हाउस के लिए। नंबर फोर है न्यूल पोस्ट। न्यूल पोस्ट की हाइट हमेशा 75 से 90 एम एम के बीच में ही होनी चाहिए। आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर यह एक स्टैंडर्ड हाइट है। नंबर फाइव है width of stair, means ये वाली चौड़ाई।
ये वाली चौड़ाई कभी भी डेढ़ सौ एम एम और छः इंच से कम नहीं रखनी है। Number six, thickness of soffit. ये वाली थिकनेस, ये थिकनेस कभी भी, ये वाली थिकनेस, ये थिकनेस कभी भी छः इंच से कम नहीं होनी चाहिए। नंबर सेवन है विड्थ ऑफ लैंडिंग। लैंडिंग की विड्थ कभी भी ढाई फीट मीन्स दो फीट छः इंच से कम नहीं होनी चाहिए। नंबर एट, एक गुड Staircase के लिए बिल्डिंग हाइट दस फीट से कम नहीं होनी चाहिए। नंबर नाइन, जो आपको Staircase में कंक्रीट यूज करनी है उसका मिक्स रेशो कभी भी one is to two is to four की रेशो से कम नहीं यूज करना है। नंबर टेन, एक अच्छी Staircase के रूम की विड्थ छः फीट से कम नहीं रखनी चाहिए और हाइट जैसा कि मैंने आपको बताया ही है कि दस फीट से कम नहीं होनी चाहिए। नंबर इलेवन, आपको Staircase में जो स्टील रिइंफोर्समेंट का मिनिमम डाया यूज करना है वह बारह एम एम से कम नहीं यूज करना है। ये आप जरूर ध्यान रखें क्योंकि ज़्यादातर लोग Staircase में आठ और दस एम एम का डाया यूज करते हैं, वह बिल्कुल गलत है। तो ये तो है Staircase के स्टैंडर्ड साइज डिफरेंट पार्ट्स के। आइए अब मैं आपको कुछ StandardGuidelines बता देता हूँ Staircase फिक्सिंग की। तो सबसे पहली बात आप ये हमेशा ध्यान में रखना कि लैंडिंग की विड्थ हमेशा stair की विड्थ के इक्वल होती है। लैंडिंग की विड्थ कभी भी stair की विड्थ से कम नहीं होनी चाहिए। नंबर टू, एक फ्लाइट में नंबर ऑफ स्टेप्स बारह से ज़्यादा नहीं होने चाहिए और तीन से कम, मीन्स एक फ्लाइट में आपको कभी भी जो नंबर ऑफ स्टेप्स हैं वे तीन से कम नहीं रखने हैं और बारह से ज़्यादा। नंबर थ्री, stairs की जो पिच होती है उसका एंगल कभी भी अड़तीस डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और बयालीस डिग्री से ज़्यादा। नंबर फोर, आपका Headroom कभी भी टू पॉइंट वन मीटर से कम नहीं होना चाहिए। मीन्स जब आप Headroom को वर्टिकली मेजर करें तो वह टू पॉइंट वन मीटर से कम न हो। नंबर फाइव, ट्रेड के सेंटर से Handrail की हाइट कभी भी नाइन हंड्रेड एम एम और तीन फीट से कम नहीं रखी जाती है। ये बात भी आप जरूर ध्यान में रखें। नंबर सिक्स, दो फ्लाइट के बीच मिनिमम गैप एक फीट तो कम से कम होना ही चाहिए। नंबर सेवन, Staircase बनाने के लिए कम से कम आपको आठ फीट छः इंच मीन्स साढ़े आठ फुट जगह चाहिए होती है। और नंबर एट, अगर एक स्टैंडर्ड Staircase के साइज की बात करें तो इसकी लेंथ होती है साढ़े बारह फीट और विड्थ होती है साढ़े छः फीट, मीन्स साढ़े बारह फीट बाय साढ़े सात फीट एक स्टैंडर्ड Staircase का साइज होता है। तो ये है कुछ Staircase के स्टैंडर्ड्स जिन्हें आपको हमेशा ध्यान में रखना है। आइए अब मैं आपको stair की कैलकुलेशन के कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बता देता हूं जो अक्सर stair बनाते हुए यूज में आते हैं। अगर आपको साइज ऑफ riser फाइंड करना है तो उसका फॉर्मूला है riser का साइज कैलकुलेट करने का floor to floor height divide by number of riser. इसके लिए आपको नंबर ऑफ riser पता होने चाहिए। दूसरा, number of tread. Number of tread हमेशा नंबर ऑफ riser से एक कम होते हैं, means number of tread is equal to हो जाएंगे number of riser minus one.
थर्ड, अगर आपको Staircase की टोटल लेंथ कैलकुलेट करनी है तो आपको नंबर ऑफ ट्रेड और साइज ऑफ ट्रेड को मल्टीप्लाई कर देना है, आपको stair की टोटल लेंथ मिल जाएगी। Fourth, total length of stair आपकी length of flight plus landing की लेंथ होती है। ओके फ्रेंड्स, ये कुछ StandardGuidelines है Staircase के बारे में जिन्हें आपको जरूर ध्यान में रखना है। और एक बात, हो सकता है कि आपको ट्रेड, riser, Soffit, वेस्ट इन सभी टर्म्स को समझने में भी कंफ्यूजन हो, तो इसके लिए मैंने ऊपर आई बटन में एक वीडियो का लिंक दिया है हमारे फर्स्ट पार्ट की वीडियो का, जिसमें मैंने Staircase के सभी पार्ट को वन बाय वन इमेज के साथ समझाया है कि कौन से पार्ट को क्या कहते हैं। आप वह वीडियो भी जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्द मिलता हूं हमारी इस सीरीज के फोर्थ पार्ट को लेकर, जिसमें मैं आपको Staircase की कंक्रीट कैलकुलेट करना बताऊंगा एक बहुत ही सिंपल तरीके से। इसलिए आप बने रहे अपने चैनल my engineering support के साथ, और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद guys. Thanks for watching, have a nice day.